साथियों नमस्कार। आज के हमारे इस video में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं कि आपके घर पे डॉग है, उस डॉग के अगर स्किन प्रॉब्लम है, डॉग्स में ज़्यादातर क्या होता है, स्किन की प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। अक्सर हमारे पास यही क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं कि मेरे डॉग की स्किन में ये प्रॉब्लम हो गई, खुजली हो गई, बाल झड़ रहे हैं। तो आज के इस video में मैं आपको एक ऐसा शानदार देसी तरीका बताने वाला हूं जिससे आप अपने डॉग की स्किन को हेल्दी रख सकते हैं और अगर स्किन ख़राब हो गई है तो इसे सही भी कर सकते हैं घर बैठे घरेलू नुस्खे से। तो फ्रेंड्स, video शुरू करने से पहले मैं आप सभी का धन्यवाद देना चाहता हूं कि आप हमारे इस चैनल को इतना लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आइए video शुरू करते हैं। साथियों, जब भी हमें लगता है कि हमारे डॉग की स्किन खराब हो रही है, यानी रेशेस से हो रहे हैं, बाल झड़ रहे हैं और डॉग इचिंग कर रहा है, तो उस स्थिति में आप तुरंत एक्शन लें और घरेलू इलाज करें। अगर आपके पास कई प्रकार के शैम्पू है, कई प्रकार की दवाइयां हैं या पशु चिकित्सक की अच्छी सुविधा है, आप उनकी राय से लेना चाहते हैं, बहुत ही शानदार है। लेकिन अगर ये सुविधाएं उपलब्ध नहीं है और आप घरेलू इलाज करना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है। देखिए, कुछ नीम की पत्तियां लानी है, यानी आप 20-30 नीम की पत्तियां ले आएं और उन पत्तियों को अच्छी तरीके से मिक्सर ग्राइंडर में या कैसे भी करके पीस लें, यानी पेस्ट बना लें। और ये जो पेस्ट बना है उसमें नारियल का तेल मिला दें, ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है। नीम की पत्तियों को ग्राइंड करना है और उसमें नारियल का तेल मिलाना है। कितना मिलाना है कि एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। और उस पेस्ट की जो मात्रा है वो आप अपने डॉग के हिसाब से निर्धारित करें, यानी कितनी दूरी में आपको लगाना है, उसकी को डॉग कितना बड़ा है, क्या एज है, उसके हिसाब से निर्धारित करके और आप पेस्ट बना लें। और ये पेस्ट सप्ताह में 2 बार आपको लगाना है। एक बार जो पेस्ट बनाते हैं वो 2-3 बार आप यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये जो पेस्ट बना है बहुत ही शानदार रहेगा। अगर आप हर बार ताज़ा बनाएं तो और भी अच्छा रहेगा। स्किन संबंधित जितनी भी प्रॉब्लम्स है वो दूर हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आप ये ध्यान कर लें कि आपने अपने डॉग की डिवॉर्मिंग की है, आप अपने डॉग को मल्टीविटामिन दे रहे हैं, तो ये समस्या बहुत ही जल्दी दूर हो जाएगी।